Welcome back to my channel. I hope so आप सब बहुत अच्छे होंगे। आप सबका प्यार और दुआ की वजह से हम सब भी बहुत अच्छे हैं। Jindagi ki kahani में मैं प्रिया आप सबको करती हूँ स्वागत। और अगर आप मेरे चैनल में नया है तो सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अभी सुबह का वक्त है, आप देख सकते हैं मेरा बेटा को स्कूल भेजना है तो फटाफट से मैं बेटा को रेडी कर देती हूँ। और मुझे आप प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब और कमेंट करना मत भूलिएगा। ज़्यादा से ज़्यादा आप लाइक और सब्सक्राइब कीजिए। आपका सब्सक्राइब का मुझे बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, तो प्लीज़ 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 सब्सक्राइब मी। <clears throat> तो फिर जो है मैं बेटा को उठाने के लिए ऊपर आ गया था और बेटा अभी तक सोया है, तो चलिए बेटा को पहले उठा लेते हैं। तो इधर रात को पढ़ के अपना स्कूल बैग रेडी करके किताब उताब ऐसे ही छोड़ देता है। तो ये सब आप लोग को पता होगा जो मेरा ब्लॉग देखते हैं। मुझे अभी सरियाना है तो गेस्ट आएगा मेरा घर कुछ, तो मैंने दो रूम रेडी किया, कंबल उम्बल निकाला, फिर ये सब कंबल मैं उठा के रख देती हूँ, जब गेस्ट आता है तभी यूज़ करती हूँ। <clears throat> तो ये रूम में मेरा जो जो गेस्ट आ रहा है, एक नीचे वाला और एक ये रूम, नीचे वाला रूम मेरा आगे वाला ब्लॉक में दिखाए थे। और एक दिन मैं होम टूर ज़रूर करूँगी, तो आप लोग को बहुत अच्छा से सब घर का पता चल जाएगा। थोड़ा थोड़ा पता होगा, अगर जिसको नहीं पता है उसको पता चल जाएगा। तो होम टूर का ब्लॉग मेरा बहुत जल्द आने वाला है। तो यहाँ बाप और बेटा सोया है, तो पहले मैं बेटा को उठा देती हूँ, एक को ऑफिस एक को स्कूल जाना है, तो दोनों को फटाफट से उठा के रेडी कर देती हूँ मैं, क्योंकि स्कूल का गाड़ी बहुत जल्द आ जाता है। सुबह सुबह उठने में मेरा बेटा को बहुत दिक्कत होता है, क्योंकि वो थोड़ा लेट सोता है, जैसे ही सुला वो नहीं सोएगा। तो उठ के वॉशरूम चल गया। अब वॉशरूम का बाद मैं उसे फटाफट खिलाती हूँ और कपड़ा वपड़ा चेंज करके उसे रेडी कर लेती हूँ। तो ये हो गया पूरा पूरी मेरा बेटा तैयार। अब वो उसका एक आदत है, जो वो रोटी खाता है तो थोड़ा सा टुकड़ा वो रख देता है कुत्ता के लिए। वो इसका <clears throat> आज का नहीं, मतलब बचपन से आदत है मेरा, बहुत ब्लॉग में आप देखे होंगे। और एक बात, एक कुत्ता का बच्चा रोज उसके लिए बैठा रहता है, वो देखिए। और उसका नाम भी मेरा बेटा दिया है, उसको मेरा बेटा चिक्कू कह के बुलाता है। तो जैसे ही चिक्कू बोलेगा वो दौड़ के आ जाएगा। मेरा बेटा बहुत ज़्यादा पेट पेट लवर है, वो कोई भी एनिमल्स हो गया, बर्ड्स हो गया, बहुत ज़्यादा प्यार करता है। तो मेरा बेटा स्कूल निकल चुका है और आज मैं काम थोड़ा जल्दी जल्दी करूँगी, क्योंकि मुझे बहुत सारा आज काम करना है और गेस्ट भी आने वाला है। तो फटाफट से मैं हो सकता है जितना काम है जितना जल्दी हो सके, क्योंकि ग्यारह बजे तक जो जो आने वाला है वो सब आ जाएंगे। तो इसी वजह से मैं थोड़ा सा जल्दी चलूँगी। तो ये सब कपड़ा भिंगा है, पहले सारा कपड़ा धूप में दे दूँगी और मेरा बेटा जो खाना पीना खा के गया सब कुछ सरियाऊँगी। और फिर मुझे अपना हस्बैंड को भी ऑफिस भेजना है, उनको भी चाय देना है। तो अभी तक मेरा हस्बैंड बेटा को छोड़ के आए नहीं है, तब तक ये सब करके मैं उनका चाय रेडी कर लूँगी, क्योंकि वो आते उनको चाय चाहिए होता है। चाय पी के वो आश्रम जाते, क्योंकि वो भी नौ दस बजे निकल जाएंगे। तो ये सारा कल रात का बर्तन था और बाकी मैं बेटा जो खाया वो सब बर्तन मैंने निकाल दिया था। और आप देख सकते हैं, आप मैं चाय बात आपका किचन चल गया और हस्बैंड का पहले चाय बना दूँगी मैं फिर। पहले चाय बना दूँगी तो मैं थोड़ा सा निश्चिंत हो जाऊँगी, वो जब तक वॉशरूम से आएगा मेरा बाकी काम हो जाएगा। और अभी मैं सब्ज़ी काट लिया, बैगन का भाजी बनाऊँगी, गोभी का सब्ज़ी, आलू पोस्तु, चटनी, क्योंकि आज मंगलवार है, जो गेस्ट आने वाला है वो भी निरामिष खाते हैं और हम लोग भी खाते हैं। तो इसी वजह से आमिष बनाने का कुछ नहीं है। तो मैंने ड्राइंग रूम जो घुसने के बाद है वो कुछ इस तरह का है। तो मैंने <clears throat> आप लोग देख सकते हैं। टेबल क्लॉथ तो आप मेरा देखे थे, लेकिन उसका ऊपर मैंने आज ये बिछाया था, अलग से गेस्ट आएगा इसीलिए। तो चटनी बन चुका था, दाल बन चुका था और आलू पोस्तु भी बन चुका था मेरा। और खाना बनाते बनाते मैं थोड़ा बहुत काम जो है वो भी कर रही थी। तो आपको ऊपर का भी दिखा देंगे थोड़ा देर में। तो अभी हम लोग का पूजा रूम का साफ़ सफ़ाई हो गया और मैं नहा धो के हो गया था तैयार। आज भात देख सकते कितना बन रहा है। और इधर मेरा गोभी का सब्ज़ी भी मैंने चढ़ा दिया था और मैं नहा धो के पूजा पाठ करके हो गया था रेडी। तो मैं साड़ी पहनी थी, ये साड़ी आप लोग आगे भी देख सकते हैं, सूती का साड़ी था। तो ये ऊपर है, ऊपर का ये फ़ोटो आज से तीन साल पहले का है। तो ये फ़ोटो फ्रेम है मतलब फ्रेम था, फ़ोटो नहीं लगाया था, अभी लगाए। तो अभी हो चुका शाम का वक्त, हम खा पी के <clears throat> सो गए थे और मेरा जो गेस्ट आने वाला वो सब आ चुका है, आप सबसे मिलाएँगे उनको। तो अभी हम बना रहे हैं आलू का बोड़ा। मेरा एक ब्लॉग में आप लोग आलू का बोड़ा का रेसिपी देखे होंगे। तो ये शाम को हम लोग चाय के साथ बना रहे हैं, सब कोई खाएँगे इसीलिए। तो फिर गेस्ट आने के बाद हम लोग सब कोई बातचीत किए, खाना पीना खाए और सो गए थे, थोड़ा सा रेस्ट किए। और फिर शाम का वक्त हम लोग थोड़ा सा आप लोग खाने का मन हुआ, कुछ चटपटा तो बना रहे हैं, आप हम लोग थोड़ा सा खाते हैं, फिर आप लोग से मिलते हैं। और आलू का बोड़ा आलू और चावल का गुंडी से बनता है। हम तो पहले बोले थे, मेरा एक ब्लॉग में इसका फुल रेसिपी दिया हुआ है, अगर किसी को बनाना है और रेसिपी देखना है तो प्लीज़ मेरा वो आगे का ब्लॉग चेक कीजिएगा, तब आपको पता चल जाएगा। तो यहाँ आलू का बड़ा हम और मेरा ननद बना रहे थे। तो मेरा ननद भी साइड में खड़ी थी, हम लोग बात कर रहे थे और बना रहे थे। और मैं सोचा एक ही बार आप लोग सबसे मिलाएँगे सबको। तो अभी कौन कौन आया आप लोग को बोल देते हैं। मेरा देवर आया, मेरा देवरानी आया, मेरा ननद आई और मेरा मौसा ससुर और मौसी सास आई है। तो ये ये गेस्ट मेरा घर आए हुए हैं अभी। तो ये चावल का गुंडी है, इसमें मैंने जो आलू उबाल के रखा था इसको मिक्स कर देंगे। और फिर मैंने तेल में जीरा और अदरक दिया, उसको थोड़ा सा भून के इसका साथ मिक्स करेंगे। और रात को <clears throat> मतलब अभी हम लोग खाएँगे और रात को matarpanir बनाएँगे और रोटी बनाएँगे सिंपल सा, क्योंकि आज निरामिष पहले मैंने बोल दिया था, आज मीट मछली कुछ बनाएँगे नहीं। और matarpanir का पनीर और मटर और आलू सब कुछ हम काट के रख दिए थे। ये आलू मेरा ननद काटा था और मटर चीमी हम छील के रखे थे। तो आलू को थोड़ा सा मिक्स कर लेते। इससे मिक्स इसलिए करें क्योंकि आलू गर्म था बहुत ज़्यादा, इस वजह से हाथ में लग जाएगा। तो अगर आपको फटाफट से चटपट कुछ खाने का मन हुआ या घर में गेस्ट आ चुका और आप ऐसा कुछ खिलाना चाहते हैं कि थोड़ा डिफरेंट हो, तो प्लीज़ ये आलू का बड़ा का रेसिपी एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। ये थोड़ा डिफरेंट होता है, बहुत क्रंची होता है और बहुत ज़्यादा टेस्टी होता है। ये चाय का साथ बहुत अच्छा लगता है, तो एक बार ज़रूर घर में ट्राई कीजिएगा। तो इस तरह का मैंने फिर रिफाइंड तेल डाला इसमें और इसको मैं बहुत अच्छा से लाल लाल करके फ्राई कर लूँगी। और ये इतना ज़्यादा क्रंची होता है, आप मुंह में देने से कुड़मुड़ कुड़मुड़ आवाज़ होता है। कभी बनाइएगा घर में तो बहुत अच्छा टेस्ट लगेगा। तो ये देखिए मैंने पनीर, आलू और मटर चीमी सब कुछ आपको दिखा दिया, मैंने काट के रखा था। फिर इधर मैंने मटर चीमी, matarpanir भी चढ़ा दिया। मैंने तेल डाला, जीरा डाला और जो छोटा छोटा करके मैंने आलू काट के रखा था वो भी डाल दिया। और <clears throat> इसको मैं बहुत अच्छे से भून लूँगी। जो मैंने आलू का बोड़ा था वो खा रहा था सबको और इधर से थोड़ा थोड़ा लेके जा रहा था। फिर मैंने इसमें मटर और टमाटर और थोड़ा धनिया पत्ता और आपका थोड़ा सा मैगी मसाला और और क्या डाला था, हाँ, मिर्ची पाउडर, हल्दी। फिर मैं इसको बहुत अच्छे से भूंज लूँगी और इसका जो स्मेल है वो ख़त्म हो जाएगा। फिर मैंने पनीर और पानी डाल दिया, तब तक ये बन जाएगा। तो ये मेरा मौसी सास देखिए इधर आटा <laughs> सान रही है। हमको बोला कि छोड़ दो मैं आटा सान लूँगी। मैंने बोला नहीं मैं करती हूँ। बोलता है नहीं नहीं सबको मिल के करेंगे तो जल्दी हो जाएगा। तो इधर मेरा मौसी सास आटा सान के रोटी बना रही है। तो अभी हम लोग सबको गप सप मार रहे हैं। वो मेरा मौसी सास है और ये मेरा ससुर जी है और ये मेरा ननद है और मेरा देवरा देवरानी ऊपर था। तो हम लोग सबको मज़ा कर रहे थे, बात कर रहे थे और हंस बोल रहे थे। ये मेरा हस्बैंड था, वो भी ऑफिस से आ चुके थे। तो हम लोग खा रहे थे सांझ बत्ती हम दिखा चुके थे। तो अभी भी मैं इधर बना ही रही तो रही हूँ आलू का बोड़ा कुछ कुछ, क्योंकि वो लोग भी आने वाला है इस वजह से। तो अगर आप मेरे चैनल में नया है तो सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। और अभी लीजा सो रहा है, लीजा को नींद आ चुका है। तो फिर मैंने चाय बनाया सबके लिए और एक बार। और थोड़ा सा मेरा बेटा बोल रहा था कि मम्मा मुझे अभी इडली खाना है और ये आटा बढ़ चुका था तो मैंने रख दिया। फिर मैंने बेटा के लिए इडली बनाया था और मेरा बेटा का टिफ़िन बॉक्स जो था वो स्कूल बैग में रह चुका था तो मैंने उसे निकाला था। और कुछ कुछ चीज़ मैं रेडी करके रख रही थी बेटा के स्कूल जाने का कपड़ा वगैरह। तो चलिए आज का ब्लॉग यहीं करते हैं, नेक्स्ट ब्लॉग में फिर मिलते हैं।